haryana के panchkula जिले में एक बस के पलट जाने से कई स्कूली बच्चों सहित कम से कम 40 लोग घायल हो गए। बताया जा रहा है कि बस की रफ्तार काफी तेज थी। घटना पिंजौर कस्बे के नौलता गांव के पास की है। हादसे में घायल हुए बच्चों की संख्या अभी तक पता नहीं चल पाई है। घायल लोगों को इलाज के लिए पिंजौर अस्पताल और panchkula सेक्टर 6 सिविल हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया है। पुलिस के मुताबिक हादसा बस की तेज रफ्तार के कारण हुआ। बस क्षमता से ज्यादा यात्रियों से भरी हुई थी, इसलिए ओवरलोडिंग और खराब सड़क की स्थिति को भी दुर्घटना का अतिरिक्त कारण बताया गया है। इस बीच panchkula में कालका विधानसभा क्षेत्र के कांग्रेस विधायक प्रदीप चौधरी ने कहा कि जांच शुरू कर दी गई है। हादसे में एक महिला भी घायल हुई है, जिसे गंभीर हालत में पीजीआई चंडीगढ़ रेफर किया है। panchkula से भाजपा के विधायक और विधानसभा स्पीकर ज्ञानचंद गुप्ता ने इस घटना पर गहरा दुख जताते हुए कहा कि घटना के कारणों की जांच की जाएगी और बस के चालक और परिचालक को सस्पेंड कर दिया गया है और ये कोशिश की जाएगी कि कारणों का पता लगाया जाए ताकि आगे ऐसी दुर्घटनाओं पर अंकुश लगाया जा सके।
आज पिंजौर के गांव के अंदर एक भयंकर सड़क दुर्घटना हुई है,
A9 छुप रहा है।
जिसमें काफी बड़ी संख्या में जो बच्चे हैं वो इंजर्ड हुए हैं। बस पलटी है। बस के अंदर ज्यादातर स्कूल में जाने वाले बच्चे, उनके पेरेंट्स वो सवार थे। किस कारण से दुर्घटना हुई है इसकी जांच हम करवाएंगे निश्चित तौर पर। हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी इन बच्चों का या जो इंजर्ड है, जो जख्मी
A9 छुप रहा है मेरा। ललित हटा।
है, ऐसे बच्चों का इलाज अच्छे ढंग से हो, पूरा इलाज हो, ये हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी है। और उसके साथ साथ अगर जो दो लोग दोषी हैं, चाहे वो ड्राइवर है, कंडक्टर है, उनको सस्पेंड कर दिया गया है, क्योंकि बस के अंदर बहुत ज़्यादा ओवरलोडेड थी और जो बताया गया थोड़ी बस की स्पीड भी ज़्यादा थी। बस जो ही मोड़ के ऊपर पहुंची वो एक झटके के साथ पलट गई। तो जल्दी ही बच्चों को ठीक इलाज मिले, उनका उपचार हो, और ऐसा हमारा प्रयास है। और जो गांव के लोगों ने बताया कि जो बस है वो एक सफिशिएंट नहीं है, कालका से लेकर के ये डगरोड तक तक 2 बसें हमने करने के आदेश दिए हैं। कल से 2 बसें सुबह और शाम जो भी हैं, ताकि जो पैसेंजर्स हैं, जो बच्चे हैं, स्कूल जाने वाले बच्चे हैं, उनको तकलीफ ना हो, इस प्रकार की हम व्यवस्था कर रहे हैं। फिलहाल सेक्टर 6 हॉस्पिटल के अंदर कुछ बच्चे एडमिट हुए हैं, 2 या 3 लोगों को पीजीआई रेफर किया गया है। हमारी तो भगवान से प्रार्थना है कि वो जल्दी ठीक हो जाएं और आगे से इस प्रकार की घटना ना हो। इसके क्या कारण है, इसकी जांच भी हम कराएंगे।
उसमें काफ़ी मात्रा पे सवारियां सवार थी, स्कूली बच्चे भी थे जो वहाँ डगरू स्कूल है वहाँ जाते हैं।
जी।
और जो ये बस है ये पलटी है मोड़ पे। अभी उसके कारण क्या रहे हैं उसकी जांच जो है वो पुलिस कर रही है। कारण अभी तो मेन जो हमारा फोकस है रेस्क्यू पे था। अभी रात की खबर ये है कि सारे बच्चे जितने हैं सारे स्टेबल हैं, किसी को ज़्यादा या थ्रेटनिंग इंजरी नहीं है जो क्रिटिकल हो। हमारे यहाँ पे सिविल अस्पताल के अंदर ही लगभग 30 बच्चे लाए जा चुके हैं, बाकी पिंजौर में ही ऑब्जर्वेशन पे हैं। इसके अलावा 4 एडल्ट भी यहाँ लाए गए थे सिविल हॉस्पिटल में, जिनमें एक महिला है 60 साल की, जिनकी बाजू में क्रश इंजरी, उनको पीजीआई चंडीगढ़ रेफर किया गया है। इसके अतिरिक्त एक मरीज और हैं जिनके लीवर में थोड़ी सी चोट है और थोड़ी हल्की ब्लीडिंग हो रही है, उनको अभी आईसीयू शिफ्ट कर रहे हैं। इसके अतिरिक्त जितने मरीज हैं, जितने भी दुर्घटना में थे बच्चे बस में या बड़े भी थे, वो अभी स्टेबल हैं। आगे पुलिस अपनी जांच कर रही है कि क्या कारण रहे और किसकी गलती है। और
टोटल कितने बच्चे और सवारियां हैं सर? क्योंकि कुछ लोग कालका में भी एडमिट हैं, कुछ यहाँ पर भी।
देखिए, अभी जो हमारे पास डाटा है, जो लिस्ट आई है 50 की आ चुकी है।
जी।
हो सकता है संख्या थोड़ी और बढ़े, पर जो अभी हॉस्पिटल में गए हैं टोटल या यहाँ पे हैं या पिंजौर में हैं, वो अभी 50 की लिस्ट हमारे पास है।
तो जो मरीज थे सर, उनसे हमने बातचीत की, उन्होंने कहा है कि कहीं ना कहीं जो ड्राइवर था, चालक था, वो बहुत तेज गाड़ी चला रहा था, जिसके कारण गाड़ी अनियंत्रित होकर हादसाग्रस्त हुई है। हाँ, तो आपने बातचीत की है सर?
जी देखिए, ये बात हमारे सामने भी उन्होंने कही है, पर जैसा मैंने कहा कि पुलिस अपनी जांच कर रही है, यदि जिसकी भी गलती होगी तो उसके विरुद्ध अवश्य ही कार्रवाई करेगी।